मैं उद्वाय परताप सिंग जहारखंड से के राची में अपना डायविटीज और डायविटीज फूठ हो गया था जो देखाया राची में लेकिन ठीक नहीं वारी दिरास हो गया इसके बाद मुझे इप्रेक्षोष्पीटा के बारे में बता शलाओ इसके माइं बनारस आ गया और डाक्टर दिशाय पी देख देखे वें उनके बातों को मांते हूं तेरा डायविटीज कंट्रोल किया गया और घाव ठीक हो गया, थोड़ा से मचा है, वो भी ठीक हो जागा, डाक्टर साहब के दिशाने देशन में पुरा स्वरस्त हो. जाता है, मरीज की शुगर बढ़ी रहती है, इसके अलावा उसमें से रिसाव होता है, जिसको हम लोग करने के बाद इसकी डेली ड्रसिंग होती है, एक ऐसे माराम से जो न इरिटेंट हो वहां पर, यानि की उसको लगाने से वहां पर और भाव न बढ़े, यान रिसाव और बढ़े, ये ड्रसिंग करते हैं, पैर उठाके रखते हैं चाती के ऊपर, और ये ड्रेसिंग रेउलर होती है, ड्रेबिटे फुट में ये ज़लूरी है, कि मरीज का ब्रडशुकर एकदम मेंटेन हो, यानि कि खाना खाने के अबाद भी, मैजनल ब्रडशुकर 160 तक जाए, फास्टिंग नट शुगर सबसे अच्छा तो ये होता है कि सौ के आसपस रहें, लेकिन 110 के उपर ना जया करें, तो ये घाव जल्दी बढ़ता है, ड्रेसिंग डेली होनी चाहिए, एक बड़ डिप्रेइमेंट हो जाता है, और ड्रेसिंग होने पे जो मेटीरियल का इस्त जले आते हैं, जैसा कि हमारे उद्रब्रताब गर चले गएते हैं, घर जाने के पार इन्नों इसका ध्यान रखा कि शुगर मेंटेन हो और जिस ब्रेसिंग से बटेल होता हो, वो एकदम साफ सुत्रा हो और हमारी भाशा में इतम स्टराइब रसी हो, आज इनका घाव करीब परिवाट 90% भर चुका है, दो परसेंट है, अकले दो जती हफते पे वो भी भर जाएगा, इसके यह जरूरी है, आप जाने, टापिटिक फुट से निराश होने की ज़रूरत नहीं है, इसका एलाज हो सकता है, धन्यबाद!